नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि computer से सॉफ्टवेयर को Uninstall कैसे करते हैं। अगर आप अपने computer से किसी भी सॉफ्टवेयर को, किसी भी एप्लीकेशन को हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं, उसे Uninstall करना चाहते हैं, तो फिर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। computer से सॉफ्टवेयर को Uninstall करने का मैं आपको दो तरीका बताने वाला हूं। आप दो तरीके से अपने computer से कोई भी सॉफ्टवेयर को Uninstall कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि आप जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए और ये जो सर्च बार दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और सर्च करना है ऐड और रिमूव प्रोग्राम करके। जैसे ही आप लिख करके सर्च करेंगे, यहाँ पर आपको कंट्रोल पैनल की एक सेटिंग मिलेगी, ऐड और रिमूव प्रोग्राम करके है। आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है आप कंट्रोल पैनल की जो ऐप्स वाली सेटिंग है उसके अंदर आ जाएंगे। जितने भी एप्लीकेशन यानी कि सॉफ्टवेयर आपने अपने computer में डाउनलोड और इंस्टॉल करके रखे होंगे वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। अब इसमें से जिस भी सॉफ्टवेयर को आपको डिलीट करना है, Uninstall करना है, उस सॉफ्टवेयर के सामने ये जो थ्री लाइन आपको दिखाई दे रहा है आपको उस पर ही क्लिक करना है। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि ये मोजिला का फायरफॉक्स ब्राउज़र है, इसे मैं मान लीजिए Uninstall करना चाहता हूँ, जिसके लिए मुझे जो इसी के सामने ये जो थ्री बिंदी दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखिए एक Uninstall का बटन मिलेगा, आप Uninstall पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद ये सॉफ्टवेयर आपके computer से Uninstall हो जाएगा। इसी तरीके से आप जिस भी सॉफ्टवेयर को Uninstall करना चाहते हो केवल इस सेटिंग से जो है आप बड़े ही आराम से Uninstall कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि आपको जो है कंट्रोल पैनल की सेटिंग में जाना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको डायरेक्ट सर्च करना है कंट्रोल पैनल। लिखने के बाद जैसे ही आप जो है सर्च करेंगे कंट्रोल पैनल का यहाँ पर एप्लीकेशन आ जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप कंट्रोल पैनल की सेटिंग में आ जाएगी। अगर आपके सामने कंट्रोल पैनल कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है तो बहुत अच्छी बात है। अगर इस तरीके से नहीं दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ पर क्लिक करके कैटेगरी सेलेक्ट कर लेंगे तो इस तरीके से दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोग्राम करके है, आप इस पर क्लिक करेंगे प्रोग्राम पर। इसके बाद देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोग्राम्स एंड फीचर्स का, तो इसी के अंदर आपको जो है अनइंस्टॉल अ प्रोग्राम लिखा हुआ मिल जाएगा। जैसे कि देख सकते हो आप, और Uninstall अ प्रोग्राम लिखा हुआ है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके computer के अंदर जितने भी आपने प्रोग्राम यानी कि सॉफ्टवेयर को डाउनलोड और इंस्टॉल किया होगा वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। अब इसमें से आप जिस भी सॉफ्टवेयर को Uninstall करना चाहते हो उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है एक Uninstall का बटन मिल जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप Uninstall पे क्लिक करके इसको Uninstall कर सकते हैं।
इसके अलावा जो है आप इस पर राइट क्लिक करेंगे तो भी आपको जो है यहाँ पर अनइंस्टॉल का बटन मिल जाएगा। जैसे कि मैं आपको एक सॉफ्टवेयर को यहाँ से अनइंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। ये देखिए एक विनरार नाम का एक सॉफ्टवेयर है, इसे हम जो है अनइंस्टॉल करेंगे। सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करने का जो तरीका मैं आपको यहाँ से बताने वाला हूँ वही तरीका आपको जो है यहाँ पर भी काम करेगा। जैसे कि आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी अनइंस्टॉल का बटन मिलेगा, आप यहाँ से भी अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है अनइंस्टॉल दोबारा से आपसे करने के लिए बोलेगा तो आप अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो अनइंस्टॉल हो जाएगा। इसी तरीके से जब आप यहाँ पर राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपसे जो है यस या नो करने के लिए बोलेगा, तो हो सकता हो आपको स्क्रीन पर दिखाई ना दे रहा हो, लेकिन यहाँ पर आपको जो है यस पर क्लिक करना है। इसके बाद दोबारा से जो है इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी जहाँ पर ये बोलेगा कि आप क्या इसे सही में अनइंस्टॉल करना चाहते हैं। अगर हाँ तो आपको यस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस होगा, थोड़ा सा प्रोसेस होने के बाद जो है थोड़ा देर तक आपको वेट करना होगा। इसके बाद देखिए यहाँ से जो है वो software uninstall हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। और आप यहाँ पर भी आने के बाद देख सकते हो यहाँ पर भी जो है वो वाला सॉफ्टवेयर नहीं दिखाई दे रहा है। तो आप चाहे यहाँ से अनइंस्टॉल करो या फिर कंट्रोल पैनल में आने के बाद यहाँ से अनइंस्टॉल करो, दोनों तरीका बिल्कुल सेम है। आप दोनों तरीके में से किसी भी एक तरीके से अपने कंप्यूटर में से सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर सकते हो। उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।